दोस्तों, अगर आपका Sony Bravia TV है तो उसमें अगर Demo mode ऑन हो गया है तो किस तरह से ऑफ़ करेंगे, ये आप देख रहे होंगे। यहाँ पे ऊपर Demo mode चलता रहता है, तो ये ऑन हो जाता है तो ये चलता रहता है, इसमें आता है और जाता रहता है। तो इसको किस तरह से ऑफ़ करेंगे उसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। तो इसमें आप सिंपली रिमोट से होम पे जाएंगे, तो ये आप देख रहे हैं होम पे जाने पे ये इस तरह से कुछ आइकन बन के आते हैं, e-pop Bravia engine 3 demo mode loop. तो यहाँ से ये ऑफ़ नहीं होता है, ये देखिए एक बार गया और वापस फिर आ गया, तो ये जाएगा और वापस फिर आ जाएगा। तो किस तरह से इसको हम ऑफ़ करेंगे, तो उसके लिए हमें जाना है होम मोड पे। यहाँ से रिमोट से होम पे जाएंगे और उसके बाद में सेटिंग पे जाएंगे। सेटिंग पे जाने के बाद में आप देखेंगे एक सेटअप का ऑप्शन आपको दिख जाएगा, इस पे जाएंगे। फिर ऑटो स्टार्टअप, इस पे क्लिक करेंगे। ऑटो स्टार्टअप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं do you want to start auto startup, यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद में यहाँ पे लैंग्वेज पूछ रहा है, तो यहाँ पे लैंग्वेज आपको इंग्लिश कर देनी है। इंग्लिश करने के बाद ओके कर देंगे। उसके बाद रीजन पूछेगा, तो गाइस एशिया पे सेलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे। ओके करने के बाद में जिस कंट्री से हैं वो आपको सेलेक्ट करना है, जैसे इंडिया, तो इंडिया पे सेलेक्ट करके ओके कर देंगे। और उसके बाद में इसमें आप देख रहे हैं नीचे Shop Mode पे लगा हुआ है, इस वजह से ये Demo mode आता रहता है। तो इसको आप होम पे कर देंगे और होम पे करने के बाद ओके कर देना है। Do you want to startup tuning, start पे क्लिक कर देंगे तो कुछ देर इसमें ये प्रोग्राम सेट करेगा, उसके बाद में ऑटोमेटिक ये Demo mode ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पे गाइस आपको बता दें इसमें आ गया no program found please connect antenna. तो इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, स्टार्ट पे आप क्लिक कर देंगे और जो Demo mode है वो ऑफ हो जाएगा। तो ये जो है आप फिर से ट्यूनिंग करेंगे इसकी। ट्यूनिंग करने के लिए आप अपना टीवी पे वीडियो वन पे लगा हुआ था उस पर हम लगा देंगे। और अब देखिए गाइस इसमें जो है Demo mode जो आ रहा था वो नहीं आ रहा है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। और गाइस वीडियो अगर आपको सही लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस तरह के वीडियो और भी देखने को मिलते रहें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।